गाइस यार, आप में से काफ़ी लोग खेती किसानी करते होंगे और जंगली जानवरों से काफ़ी ज़्यादा परेशान भी रहते होंगे। मेरे पापा भी खेती किसानी करते हैं और वो भी जंगली जानवरों से काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो जंगली जानवरों को भगाने के लिए हमने इस कमाल के जुगाड़ को बनाया है। ये पूरी तरीके से ऑटोमेटिक है, जैसे ही रात होगी ये अपने आप से चालू हो जाएगा और इसकी जो लाइट है ये खेत के चारों तरफ घूमती रहेगी और उसी के साथ ये आवाज़ भी करेगा। इससे कोई भी जंगली जानवर हमारे खेत में तो क्या खेत के आसपास भी नहीं आएगा। और जैसे ही सुबह हो गई ये अपने आप से बंद भी हो जाएगा। और इसे चार्ज करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें हमने एक सोलर पैनल लगाया है, ये दिन में अपने आप से चार्ज भी होता रहेगा। तो गाइस अगर आप भी ऐसा ही जुगाड़ बनाना चाहते हो तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर देना। तो गाइस सबसे पहले हमने प्लाईवुड से कुछ इस टाइप का एक टुकड़ा कट कर लिया है और इसकी साइज़ आप अपने हिसाब से ले सकते हो। और इसके बाद हमने सवा इंची पीवीसी पाइप से करीब 20 सेंटीमीटर का एक टुकड़ा कट किया है और इसे क्या करना है कि प्लाईवुड के यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स करना है। तो इसे हम फिक्स करके फेविक्विक की मदद से चिपका देंगे और इसे और मजबूत बनाने के लिए हम इसके चारों तरफ ग्लू गन की मदद से ग्लू लगा देंगे। अब गाइस मैंने कुछ इस टाइप की एक गियर मोटर ली है। ये आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह पर 70 से 80 रुपए की मिल जाएगी और ये मोटर 5 वोल्ट से लेकर 12 वोल्ट पर वर्क करती है। अगर हम इसे 12 वोल्ट पावर देंगे तो ये थोड़ा ज़्यादा स्पीड से चलेगी, तो इसके हमें स्पीड कम करना होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसका हम वोल्टेज कम कर देंगे। तो वोल्टेज कम करने के लिए हमने एक 7805 की आईसी ली है और इसकी जो राइट साइड और मिडल वाली लेग है, इन दोनों लेग को हम मोटर के दोनों पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। अब गाइस मैंने चार वायर लिए हैं और इन वायर को हम क्या करेंगे कि रेड से रेड वायर को कनेक्ट कर देंगे और ब्लैक से ब्लैक वायर को कनेक्ट कर देंगे। अब गाइस हमें क्या करना है कि जो हमारा रेड वाला वायर है इसे हम आईसी की लेफ्ट वाली लेग से सोल्डरिंग कर देंगे और जो ब्लैक वाला वायर है इसे हम इसकी मिडल वाली लेग से सोल्डरिंग कर देंगे। गाइस आप देख सकते हो कि हमने दोनों वायर को सोल्डरिंग कर दिया है और अब इसमें हम ट्वेल्व वोल्ट पावर देंगे तो हमारी आईसी वोल्टेज को कम करके मोटर में सिर्फ फाइव वोल्ट पहुँचाएगी। इससे हमारी मोटर थोड़ा कम स्पीड से चलेगी। और अब इस मोटर को क्या करना है कि इस पाइप के ऊपर साइड यहाँ पर लगाना है। तो इसे लगाने से पहले इन वायर को निकालने के लिए हम यहाँ पर एक होल कर लेंगे। गाइस आप देख सकते हो कि हमने यहाँ पर होल कर लिया है और अब इस होल से हमें मोटर के चारों वायर को निकाल लेना है और फिर इस मोटर को यहाँ पर फिक्स कर देना है। तो फटाफट से हम चारों वायर को निकाल करके मोटर को फिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हो कि हमारी मोटर इसमें एकदम अच्छे तरीके से फिक्स हो चुकी है और इसे चिपकाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें हमारी मोटर एकदम टाइटली फिक्स हो गई है। और अब इसके बाद हमने पीवीसी सीट से कुछ इस टाइप का एक गोल पीस कट किया है और इसके बाद हमने एक चादर से कुछ इस टाइप की दो रिंग के जैसे कट कर ली हैं, एक बड़ी और एक छोटी। और इन दोनों को क्या करना है कि इस पीवीसी सीट के मिडल में कुछ इस टाइप से दोनों को फिक्स करके चिपका देना है। बस आपको ध्यान रखना है कि दोनों रिंग आपस में बिल्कुल भी टच नहीं होनी चाहिए।
गाइस आप देख सकते हो कि हमने दोनों रिंग को फेविक्विक की मदद से अच्छे से चिपका दिया है और अब हमें क्या करना है कि इन दोनों वायर को दोनों रिंग से सोल्डरिंग कर देना है। तो फटाफट से हम दोनों वायर को दोनों रिंग से सोल्डरिंग कर लेते हैं। गाइस आप देख सकते हो कि हमने दोनों वायर को दोनों रिंग से सोल्डरिंग कर दिया है और इसके मिडल में हमने एक होल कर दिया है। और अब इसे क्या करना है कि अपनी मोटर की यहाँ पर फिक्स करना है। तो पहले हम इस मोटर के इस नट को कुछ इस तरीके से खोलेंगे और फिर इसे हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स कर देंगे और इसके नट को हम वापस से कस करके अच्छे से टाइट कर देंगे। आप देख सकते हो कि हमने नट को अच्छे तरीके से कस दिया है और इसमें हमारी पीवीसी सीट अच्छी तरीके से फिक्स हो चुकी है। और अब इसके बाद हमने पीवीसी सीट से कुछ इस टाइप की एक पत्ती के जैसे कट कर ली है और इसके मिडल में हमने एक होल कर लिया है। और अब इसे क्या करना है कि मोटर की शाफ्ट में कुछ इस तरीके से फिक्स कर देना है और फिर इसमें थोड़ा सा फेविक्विक लगा करके इसे अच्छे से चिपका देना है। और अब गाइस मैंने कुछ इस टाइप की एक 12 वोल्ट की लाइट ली है, ये आपको मार्केट में सौ रुपये की मिल जाएगी और इसे ज़्यादातर लोग बाइक में यूज़ करते हैं। और इसे क्या करना है कि इस पीवीसी सीट के एक साइड में कुछ इस टाइप से फिक्स कर देना है और फिर इसमें थोड़ा सा फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देना है। और अब मैंने कुछ इस टाइप की एक 12 वोल्ट की हॉर्न ली है, ये मुझे मार्केट में पचास रुपए की मिली है और इसे इस पीवीसी सीट के दूसरी साइड पर लगाना है तो इसे भी हम फेविक्विक की मदद से चिपका देंगे। और अब गाइस इस हॉर्न को एकदम सामने की तरफ करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इस पीवीसी सीट में हम कुछ इस तरीके से हल्की हल्की हीट देंगे और फिर इसे हम कुछ इस तरीके से मोड़ देंगे। और आप देख सकते हो कि हमारी हॉर्न एकदम सामने की तरफ हो चुकी है। और अब हमने चादर से कुछ इस टाइप की दो पत्तियों को कट किया है और इन्हें क्या करना है कि यहाँ पर इस तरीके से लगाना है ताकि हमने जो चादर से रिंग के जैसे कट की थी उनमें हमारी दोनों पत्तियां टच होती रहे। तो फटाफट से हम दोनों पत्तियों को लगा लेते हैं। आप देख सकते हो कि हमने दोनों पत्तियों को लगा दिया है और दोनों पत्तियां हमारी दोनों रिंग से टच हो रही हैं, तो रिंग से हमारी दोनों पत्तियों में पावर आने लगेगा। तो अब हमें क्या करना है कि जो हमारे लाइट और हॉर्न के वायर है इन पत्तियों से कनेक्ट कर देना है। तो पहले हम दोनों पत्तियों में थोड़ी-थोड़ी सोल्डरिंग लगा देंगे। अब जो हमारी लाइट का रेड वाला वायर है यानी कि पॉजिटिव वायर, इसे हम बाहर साइड की पत्ती यानी कि पॉजिटिव वाली पत्ती से सोल्डरिंग कर देंगे। और इसका जो ब्लैक वाला वायर है यानी नेगेटिव वायर, इसे हम नेगेटिव वाली पत्ती से सोल्डरिंग कर देंगे। और इसी प्रकार से हमारे जो हॉर्न का ब्लैक वाला वायर है इसे हम नेगेटिव वाली पत्ती से सोल्डरिंग कर देंगे। और अब हम लेंगे एक ऑन स्विच और इसकी एक लेग से हम हॉर्न के रेड वाले वायर को सोल्डरिंग कर देंगे। और इसके बाद हम एक वायर लेंगे और इस वायर को हम ऑन स्विच की दूसरी वाली लेग से सोल्डरिंग कर देंगे। और अब गाइस हमें क्या करना है कि इस स्विच को यहाँ पर फिक्स करके चिपका देना है। तो पहले हम इसमें थोड़ा सा फेविक्विक लगा देंगे और फिर इसे हम यहाँ पर कुछ इस टाइप से फिक्स करके चिपका देंगे।
और इसके बाद हमने चादर से कुछ इस टाइप का एक पीस बनाया है। इसे क्या करना है कि इस बाहर वाली रिंग से कुछ इस टाइप से टच करके रखना है और फिर इन दोनों को आपस में सोल्डरिंग कर देना है। और अब मैंने चादर से कुछ इस टाइप का एक छोटा सा टुकड़ा कट किया है और इसे क्या करना है कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से रखना है और फिर इसे फेविक्विक की मदद से चिपका देना है। और इसे चिपकाने के बाद इसे नीचे की तरफ कुछ इस टाइप से मोड़ देना है और जो स्विच का दूसरा वाला वायर है इसे इस पत्ती से कुछ इस टाइप से कनेक्ट करके सोल्डरिंग कर देना है। और अब हमारी जैसे ही लाइट और हॉर्न घूमेगी और ये पत्ती जितनी बार इससे टच होगी उतनी बार हमारी हॉर्न आवाज़ करेगी। और अगर हमें सिर्फ लाइट को ऑन रखना है, हॉर्न को ऑन नहीं रखना है, तो हम इस स्विच की मदद से इसे ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। अब गाइस हमें इसके लिए एक सर्किट बनाना होगा ताकि ये दिन में ऑफ और रात में ऑन हो जाए। सर्किट बनाने के लिए हमें जेड चवालीस एन की एक आईसी लेना है और एक हमें हंड्रेड के का रेजिस्टेंस लेना है और एक कुछ इस टाइप का एलडीआर लेना है। जो एलडीआर की लेगें हैं इन्हें आईसी की लेफ्ट और राइट वाली लेग से सोल्डरिंग कर देना है। और अब जो रेजिस्टेंस है इसे आईसी की लेफ्ट वाली लेग से सोल्डरिंग कर देना है। और इसके बाद हमें लेना है दो वायर। जो रेड वाला वायर है इसे हम रेजिस्टेंस की दूसरी वाली लेग से सोल्डरिंग कर देंगे और जो ब्लैक वाला वायर है इसे हम आईसी की लेफ्ट वाली लेग से सोल्डरिंग कर देंगे। और अब गाइस जो हमारे लाइट और हॉर्न का ब्लैक वाला वायर है यानी कि नेगेटिव वायर, इसे हम आईसी की मिडल वाली लेग से सोल्डरिंग कर देंगे और इसका जो रेड वाला वायर है इसे हम रेजिस्टेंस की इस लेग से सोल्डरिंग कर देंगे। तो गाइस हमने इसके सभी कनेक्शन को अच्छे तरीके से कर लिया है और अब मैंने कुछ इस टाइप का एक छोटा सा बॉक्स लिया है और इस सर्किट को इस बॉक्स के अंदर पैक करना है। तो फटाफट से हम इसे पैक कर लेते हैं। आप देख सकते हो कि हमने सर्किट को बॉक्स के अंदर एकदम अच्छे तरीके से पैक कर दिया है और इसका जो एलडीआर है इसे हमने होल करके ऊपर की साइड निकाल लिया है, क्योंकि यही सेंसर है, यही सिग्नल देगा कि कभी इसे ऑफ करना है कभी इसे ऑन करना है। और अब इस बॉक्स को यहाँ पर चिपकाना है, तो इसे चिपकाने के लिए पहले हम इसमें ग्लू गन की मदद से कुछ इस तरीके से ग्लू लगा देंगे और फिर इस बॉक्स को हम यहाँ पर कुछ इस टाइप से चिपका देंगे। और अब गाइस हमने एक 12 वोल्ट की बैटरी ली है, इसे हमने पुरानी बाइक से निकाला है और इस बैटरी को यहाँ पर फिक्स करके चिपकाना है। तो इसे चिपकाने के लिए हम इसके नीचे साइड पर ग्लू गन की मदद से कुछ इस तरीके से ग्लू लगा देंगे। और ग्लू लगाने के बाद हम इसे यहाँ पर कुछ इस टाइप से फिक्स करके चिपका देंगे। आप देख सकते हो कि हमारी बैटरी इसमें एकदम अच्छे तरीके से फिक्स हो चुकी है। और अब हमें क्या करना है कि जो ये वायर हैं इन दोनों वायर को बैटरी के दोनों पॉइंट से कनेक्ट कर देना है। तो इसका जो रेड वाला वायर है इसे हम बैटरी के पॉजिटिव पॉइंट से सोल्डरिंग कर देंगे और इसका जो ब्लैक वाला वायर है इसे हम बैटरी के नेगेटिव पॉइंट से सोल्डरिंग कर देंगे।
और अब जैसे ही अंधेरा होगा तो हमारी लाइट और हॉर्न चालू हो जाएगी। और गाइस अगर इसे कभी अंधेरे में बंद करना हुआ तो ये बिल्कुल ही बंद नहीं होगा। तो इसे बंद करने के लिए हमें इसमें एक ऑन स्विच लगाना होगा ताकि हम इसे ऑन ऑफ कर सकें। तो इसके लिए हमने कुछ इस टाइप का एक छोटा सा ऑन स्विच लिया है और इस स्विच के दोनों वायर में से किसी भी एक वायर में लगा लेना है। तो फटाफट से हम इसे लगा लेते हैं। तो हमने स्विच को लगा दिया है और अब हम इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। और अब गाइस इस बैटरी को चार्ज करने के लिए हम लेंगे 12 वोल्ट 10 एम्पियर का सोलर पैनल और इसके जो वायर हैं इन दोनों वायर को हम बैटरी के दोनों पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। तो इन्हें कनेक्ट करने से पहले हम लेंगे एक 10 एम्पियर का डायोड और इसकी जो ब्लैक साइड की लेग है ये इनपुट लेग है और इसकी जो वाइट साइड की लेग है ये आउटपुट लेग है। तो इसकी जो आउटपुट वाली लेग है इसे हम बैटरी के पॉजिटिव पॉइंट से सोल्डरिंग कर देंगे। और गाइस जो डायोड की इनपुट वाली लेग है इससे हम सोलर पैनल के पॉजिटिव वाले वायर को सोल्डरिंग कर देंगे और इसका जो नेगेटिव वाला वायर है इसे हम बैटरी के नेगेटिव पॉइंट से सोल्डरिंग कर देंगे। गाइस इस डायोड से क्या होगा कि सोलर पैनल का पावर बैटरी में तो आएगा लेकिन बैटरी का पावर वापसी सोलर पैनल में नहीं जाएगा। तो गाइस हमारा जुगाड़ बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब इसे ले जा करके अपने खेत में लगाते हैं और फिर आपको इसकी टेस्टिंग दिखाते हैं। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपने खेत में और हमने अपने जुगाड़ को एक लकड़ी पर कुछ इस तरीके से लगा दिया है और यहाँ पर हमने सोलर पैनल को भी लगा दिया है ताकि इसमें सूरज की रोशनी पड़ती रहे और इससे हमारी बैटरी चार्ज होती रहे। और अब गाइस जैसे ही अंधेरा होगा तो ये चालू हो जाएगा। तो अभी काफ़ी ज़्यादा रोशनी है इस वजह से ये चालू नहीं हुआ है। अगर हम इसके सेंसर में अंधेरा करेंगे तो ये चालू हो जाएगा। आप देख सकते हो कि हमने इसके सेंसर में जैसे ही अंधेरा किया ये चालू हो गया था और जैसे ही इसमें रोशनी पड़ी ये वापस से बंद हो गया। और गाइस इसकी जो लाइट है ये खेत के चारों तरफ घूमती रहेगी और हॉर्न आवाज़ करती रहेगी। इससे कोई भी जंगली जानवर हमारे खेत में तो क्या खेत के आसपास भी नहीं आएगा। और गाइस इसे हमने सिर्फ रात के लिए बनाया गया है, ये सिर्फ रात में काम करेगा, दिन में बंद रहेगा, क्योंकि जो जंगली जानवर हैं वो सिर्फ रात में ही आते हैं। तो हम रात होने का इंतज़ार करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि ये कितने अच्छे तरीके से वर्क करता है। तो गाइस आप देख सकते हो कि रात हो चुकी है और हमारा जुगाड़ भी चालू हो चुका है और आप देख सकते हो कि यह कितने अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है और अब कोई भी जंगली जानवर हमारे खेत के आसपास भी नहीं आएगा। और अगर हम इसमें रोशनी करते हैं तो ये बंद हो जाता है और जैसे हम लाइट को बंद करते हैं ये वापस से चालू हो जाता है। और गाइस अगर आप इसकी हॉर्न को बंद करना चाहते हो तो इस स्विच की मदद से आप हॉर्न को बंद कर सकते हो। और अब आप देख सकते हो कि हमारी सिर्फ लाइट अकेली जलेगी, हॉर्न बंद रहेगा। और अगर आप हॉर्न और लाइट दोनों को बंद करना चाहते हो तो इस स्विच की मदद से आप दोनों को बंद कर सकते हो। और अब आप देख सकते हो कि हमारी लाइट और हॉर्न दोनों बंद हो चुकी हैं। तो इस तरीके से हमारा जुगाड़ काम करेगा।
गाइस हम खेत से काफ़ी दूर आ चुके हैं और आप देख सकते हो कि हमें यहाँ तक आवाज़ सुनाई दे रही है और लाइट भी दिखाई दे रही है। तो अब कोई भी जंगली जानवर हमारे खेत में तो क्या खेत के आसपास भी नहीं आएगा। तो गाइस आपको हमारा ये जुगाड़ कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर अपनी अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।